माइक्रो प्रोपिगेशन टेक्नोलोजीज का नेक्स लेक्चर है प्लांट रीजेनरेशन पाथवे सुमेटिक एम्ब्रेव जनेसिस पादप पुनुरुद भवन परिपत का एक ब्रून जनन सबसे पहले इसके जनरल इंट्रोडक्शन या समाने परिच्चे की बात कर लेते हैं तो हम लोग एम्ब्रेव जनेसिस या ब्रून जनन को किस प्रकार से परिवाशित कर सकते हैं ठीक है तो इसमें क्या होता है एकल ब्रून जनित कोशिका होती है एक single embryogenic cell होती है ठीक है उसमें लगातार mitotic divisions होते हैं या समसूत्री विवाजन होते हैं और एक multicellular या बहु कोशिक है सनचना का निर्मान होता है और उसको हम लोग क्या बोल देते हैं ब्रून या embryo और यही प्रक्रिया क्या कहलाती है भून जनन या embryogenesis कहलाती है ठीक है अब यह जो embryogenic cell होती है या भून जनित जो कोशिका होती है यह या तो जाइगोट हो सकता है ठीक है और या फिर एविवेदित केलस कोशिका हो सकती है यानि कि undifferentiated केलस cell हो सकती है तो इन दोनों में से कोई भी embryogenic cell हो सकती है तो इन दोनों में से कौन सी embryogenic cell से embryo या भून का निर्मान हो रहा है इस अधार पर जो embryos है या भून है वो दो तरह के होते हैं सबसे पहले आपको यहाँ पर दिख रहा होगा जाइगोटिक ब्रूण या जाइगोटिक eambribo बोल देते हैं शोकथ तो ऐसा ब्रूण या embryo जो cautious से विखसेत होता है या vários gece developed होता है इसका मतलब यहाँपर जो embryogenic як या ब्रूण जनित कोशिगा है वो कौन से होती है जाइगोट होती है तो जाइगोट से अगर बुरून बन रहा है या एम्ब्रियो बन रहा है तो इस प्रकार का बुरून क्या कहलाएगा जाइगोटिक बुरून या जाइगोटिक एम्ब्रियो ठीक है तो यहाँ पर देख सकते हो जाइगोट जो की कैसा होता है डिपलॉइड या द्विगुनि यह जो brune या embryo बनता है यह बड़े अकार का होता है इनकी large size का होता है ठीक है उसके बाद दूसरा होता है वह काईक brune या somatic embryo इसके उपर direct question बोचा जाता है कि gigantic embryo और somatic embryo में क्या difference है ठीक है या फिर आपको पुचा जा सकता है कि gigantic embryo की परिबाशा दो या फिर काईक brune या somatic embryo की आप से परिबाशा पुची जा सकती है ठीक है तो somatic embryo किसको बोलेंगे जब brune का विकास किससे हो रहा है भी callus की एविभेदित का एक कोशिका से हो रहा हो तो इसका मतलब यहाँ पे जो embryogenic cell है या brune जनित कोशिका है वो कौन सी होगी callus की एक एविभेदित का एक क ब्रून या embryo का दिर्मान होगा और यह प्रिक्रिया इस प्रिक्रिया से जो brune या embryo बनेगा उसको क्या बोलेंगे काइक ब्रून या somatic embryo ठीक है तो इन दोनों टाइप के embryos या प्रूनों के अंदर अंतर आपको पता चल गया होगा तो यहाँ पे देख सकते हो काइक या somatic cell है जो कैसी होती है deployed या द्विगुनित होती है तो इसमें लगातार समसुत्री भी भाजन या mitotic divisions होंगे और इससे क्या बनेगा एक embryo या brune बनेगा लेकिन यह जो brune बनता है वो बहुती छोटे size का होता है या small size का होता है ठीक है और इसका नाम क्या पढ़ जाता है brune या इसको बोल देते हैं embryoid ठीक है और ये कैसा होगा भी deployed होगा और multicellular होगा बहु कोश्री किया होगा और इसकी हर एक कोश्री का या cell कैसी होगी deployed या द्विगुनित होती है ठीक है अब एक term आती है kayak brune जनम या इसको बोल देते हैं somatic embryogenesis ठीक है तो ये somatic embryogenesis क्या है एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा kayak brune का निर्मान होता है ठीक है तो इसको कैसे प्रिवाशित करेंगे हम लोग kayak कोश्री का से या somatic cell से kayak brune के निर्मान की जो प्रक्रिया है या somatic embryo के formation का जो process है वो कहलाता है kayak brune general या somatic embryogenesis कहलाता है अब एक term मैंने अभी बिताई आपक जो kayak brune होता है या somatic embryo होता है वो gigantic brune की तुलना में बहुत ही छोटे अकार का होता है या small size का होता है मैंने अभी आपको बताया और साथ में सूसंगटित सनचना है यानि की well organized structure होती है जो kayak brune या somatic embryo होता है तो इसलिए इसको विशेश नाम दिया जाता है brune या embryo ठीक है तो somatic cell या kayak कोशिका से बना हुआ brune या embryo क्या कहलाता है brune या embryo ठीक है तो ये चीज आपको पता होने चाहिए उसके बाद इसकी history की बात कर लेते हैं embryogenesis की इससे later good scientists हैं जिनके नाम आपको धान में रखने हैं जैसे सबसे पहले आता है जे रिनट 1958 से 59 तक यानि दो वर्षों तक इसने काम किया था तो इसने क्या किया अभी सबसे पहले एक plant होता है carrot या उसको गाजर बोल देते हैं उसके अंदर कृत्रम रूट से या artificially इसने क्या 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 काइक या गाजर की कोई भी काइक कोशिका ली सुमेटिक सेल ली और उसका जब इसने क्रित्रम माध्यम के उपर या artificial medium के उपर संबर्धन करवाया तो उसे भुरून समान सरचना या embryo-like structure डेवलेप हुई ठीक है तो क्रित्रम रूप से जो काइक भून जनन है या artificially जो सुमेट है एंड के मियर्स 1958 के अंदर इन्होंने क्या किया भी जो कैरट या गाजर होती है उसमें स्वतंत्र निलंबित कोशिकाएं यानि कि liquid medium के अंदर या द्रव माध्यम के अंदर freely या स्वतंतर रूप से इसने कैरट की या गाजर की कोशिकाओं को निलंबित किया या suspended किया ठी द्रव माध्यम के अंदर या liquid medium के अंदर काइक ब्रून या somatic embryo का निर्मान हो रहा है ठीक है तो द्रव माध्यम के अंदर या liquid medium के अंदर कैरट से या गाजर से काइक ब्रून या somatic embryo का जो formation है वो किसने देखा इन तीनों scientist ने देखा और इसके लाबा इन्होंने ये भी बताया कि जो coconut milk होता है जो नारियल का पानी होता है नारियल का पानी आपने पिया होगा तो नारियल का पानी जो है वो समवर्धन माध्यम के अंदर हम लोग यूज़ कर सकते हैं क्योंकि उसके अंदर क्या होता है भी plant hormones होते हैं जैसे cytokinin है इसके लावा vitamins होते हैं बहुत सारे हैं ना तो जो भी plant growth के लिए required elements होते हैं वो सारे के सारे coconut milk के अंदर या नारियल के पानी के अंदर उपस्तित होते हैं तो सबसे पहले इसका जो महतव हैं काईक ब्रॉंडजनन के अंदर या somatic embryogenesis के अंदर किसने बताया था इन तीन सांटिस्क्स ने बताया था ठीक है उसके बाद NS Rangaswami 1961 1961 के अंदर इसने निम्बू के अंदर इसने काईक ब्रॉंडजनन या somatic embryogenesis का डिटेल में study की थी या विस्तार से इसका अधेहन किया थी तो ये भी आपको ध्यान में रखना है इसके लाबा RN Conner and K. Nutterasa 1969 1969 के अंदर इसने क्या किया भी एक प्लांट होता है Renan plus Scleratus तो इसने somatic embryogenesis करवाया इस प्लांट के अंदर तो इस प्लांट के कौन से टिशू जिसने लिए थे floral parts यानि pushpia भाग लिये थे floral parts अलग-अलग होते है जैसे उसके stamens है उसकी करपल हो सकती है या saples हो सकते है या petals हो सकते है इसके लाबा काई कुट्पों या somatic tissues जो होते है इस प्लांट के तरें से ले सकता है या leaf से ले सकता है तो इन tissues को लेकर इसने क्या किया काईक ब्रोण जनन या somatic embryogenesis का अध्यान किया या इसकी study की ठीक है उसके बाद फिर next आता है PV emirato 1974 1974 के अंदर इसने क्या किया भी कैरम कार्वी इसको persian cumin के नाम से भी जना जाता है इसकी cells इसने ली और इसकी cells को या काईक कोश्चिकाओं को या somatic cells को इसने culture करवाया माध्यम के उपर ठीक है और काईक ब्रोण जो है इसने विक्सित किये अब ये जो काईक ब्रोण या somatic embryos बन रहे थे इनके उपर abscissic amal abscissic amal क्या होता है एक plant hormone होता है पादप hormone है उसका क्या प्रभाव होता है ठीक है काईक ब्रोणों के उपर या somatic embryos के उपर इसकी जो study थी या इसका जो अध्यन था वो किस ने किया था PV emirato ने किया था 1974 के लिए उसके बाद हम लोग बात करेंगे इसके सिधान्त या principle की तो मैंने आपको दो तरह के embryos या ब्रोण के बारे में बताया है एक तो है जाइगोटिक ब्रोण और दूसरा होता है काईक ब्रोण या somatic embryos तो जाइगोटिक और somatic embryos ये दोनों के दोनो इनका जो development है या परिवर्धन है वो एक ही तरीके से होता है इसका मतलब परिवर्धन का जो pattern है इनका जो development का इनका pattern है वो एक समान होता है ठीक है कैसे होता है वो हम लोग देखेंगे अभी तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं जो monocot plants होते हैं यानि कि एक बीजबत्री जो पौदे होते हैं उनके अंदर दोनों प्रकार के जो भूण है यानि कि जाइगोटिक embryo and somatic embryo ये दोनों टाइप के जो embryos हैं वो आधर्श रूप से यानि कि टिपिकली निमन विकासिय अवस्थाओं से होकर गुजरते हैं ये developmental stages हैं एक बीजबत्री बात्पों के अंदर यानि monocot plants के अंदर तो सबसे पहले जाइगोट या फिर काईकोशिका उससे समसूत्री भी भाजन के द्वारा या mytotic divisions के द्वारा क्या बनेगी globular अवस्था बनेगी या globular stage बनेगी फिर globular stage और ज्यादा developed होगी और ज्यादा mytotic divisions होँगे और फिर क्या बनेगी दूसरी scutelli अवस्था बनेगी scutelli अवस्था translate देगे स्को अपने diagram से देख सकते हैं तो इस diagram के अंदर आप देख सकते हो globular stage के अंदर जो embryo होता है वो कैसा होता है भी बिल्कुल spherical होता है या globular होता है या गोलाकार होता है तो इसको बोल देते हैं globular अवस्था फिर ये थोड़ा सा elongate हो जाता है थोड़ा सा लंबा हो जाता है और इसके एक side पर एक दरार बन जाती है या slit बन जाती है अब इसको बोल देते हैं scuteller अवस्था फिर ये और ज़्यादा elongate हो जाता है या लंबा हो जाता है और ये जो slit या दरार है ये और ज़्यादा गहरी हो जाती है इसको बोल देते हैं कोलियोप टाइलर अवस्था अब यह वाला जो भाग आपको देख रहा है उपर की तरफ इसको क्या बोलते हैं कोलियोप टाइल बोल देते हैं ठीक है तो यह तीन अवस्थाइं जो हैं वो मोनोकोट प्लांट्स के अंदर यानि एक बीजपत्री पौदों के अंदर जब उनके भूण का विकास होता है या डेवलप्मेंट होता है तो यह तीन अवस्थाएं देखने को मिलते हैं उसके बाद फिर हम बात करेंगे द्वी बीजपत्री यानि की डाइकोट प्लांट्स जो होते हैं और साथ में कोनिफर प्लांट्स यानि की जो अनावर्त बीज़ी पौदे होते हैं उन दोनों के अंदर उसमें दोनों प्रकार के जो भूण होते हैं यानि की जाइगोटिक globular stage, multicellular spherical stage बनती है, जिसको globular stage बोल देते हैं, globular stage में और ज्यादा development होता है, विकास होता है, और फिर hurt stage बन जाती है, या हिर्दय अवस्था बन जाती है, hurt stage फिर और ज्यादा develop होगी, फिर torpedo stage बन जाती है, torpedo अवस्था बोल देते हैं उसको, और torpedo stage जो है वो और ज्यादा develop ह होगी और क्या बनेगी बीज पत्रिय अवस्था यानि कुटाइलिणरी स्टेज बन रहती है तो यह चार स्टेज़ होती है डाइकोट्स एंड जिम्नोस पॉर्म्स के अंदर द्वी बीज पत्री और अनावर्त बीजी पौदों के अंदर तो इस डाग्राम के अंदर आप लो का हो जाएगा है ना इसको हर्दय अवस्था या हर्ट स्टेज बोल देते हैं और फिर इसके अंदर थोड़ा सा और डवलप्मेंट होगा या थोड़ा इलोंगेट हो जाएगा और इसको बोल देते हैं टॉर्पिडो स्टेज और फिर लास्ट में आती है कोटाइलिडनरी इसको बीज पत्री वस्था भी बोल देते हैं तो इसमें बीज पत्र बन जाते हैं आप लोग देख सकते हो यहाँ पे यह दो बीज पत्र होते हैं या कोटाइलिडनर रहता है या बोजन समगरी इनमें संगरहित है ताकि जो एम्ब्रियो है उसको नुट्रिशन material से मिलती है respiration या स्वशन के रवारा ठीक है तो ये चार stages है डाइकोट सेंड जिमनोस पॉम प्लांट्स के अंदर जब उनका embryo का development होता है अब जो brun का विकास होता है या embryo का development होता है वो कैसा होता है भी bipolar होता है द्वी द्रूविय होता है इसका मतलब यहां पे दो द्रूव बनते हैं इन में से जो एक द्रूव होता है या एक सिरा जो होता है उस पर प्ररोव निर्मान के लिए यानि की shoot formation के लिए tissue होता है या उत्तक होता है और जो दूसरा सिरा होता है यानि की टर्म आती है प्रांकुर या इसको बोल देते हैं प्लुम्यूल तो यह जो प्रांकुर या प्लुम्यूल है इसमें एक ऐसा उत्तक पाया जो आगे develop होकर या विक्सित होकर क्या बनाएगा शूट सिस्टम बना रेता है यानि कि प्ररोह तंतर का निर्बान कर देता है जिसके अंदर क्या कुछ आता है भी जो जमीन के उपर वाला भाग होता है पौदे का जिसमें stem आ जाता है उसका तना आ जाता है इसके लावा शाखाएं, branches आ जाती है, पत्तियां वगरा है, leaves आ जाती है या और जो भी फूल वगरा बनते हैं, push बनते हैं या फल बनते हैं उसके अंदर, fruits बनते हैं तो वो सारे के सारे इस प्रांकुर या plumule से develop होते है दूसरे सिरे पर देखो क्या है भी, mulankur या radical है इस radical के अंदर एक ऐसा tissue या उत्तक होता है, जो आगे develop होकर किसका निर्मान करता है root system या मूल तंतर का निर्मान करता है, यानि कि जो जमीन के नीचे का भाग होता है जमीन के नीचे क्या होता है, इसका root system या मूल तंतर होता है, जिसके अंदर उसकी शाक्खाएं वगरा हो सकती है तो वो सारे का सारा किस से बनेगा, बुलांकुर या radical से बनेगा तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, कि जो brun का विकास है, या embryo का जो development है, वो कैसा होता है bipolar या दूइदरूबिया होता है चलिए, अब अपने बात करते हैं कि जो development है या विकास है, वो किस तरह से होता है तो शुरू में क्या होता है, जो प्ररमभी कोशिका होती है, या निकि जो initial cell होती है initial cell का मतलब यहाँ पे क्या है अभी, यहाँ पे है initial cell मतलब जैसे जाइगोट हो सकता है, या फिर क्या हो सकता है काई कोशिका हो सकती है, somatic cell हो सकती है तो इस कोशिका के अंदर क्या होता है पहले एक एसमान विभाजन होता है एक अनिक्वल डिविजन होता है समसुतरी विभाजन होगा ये भी तो अनिक्वल या एसमान विभाजन होने से दो कोशिकाएं बनती है तो इन में से एक कोशिका बड़े अकार की होगी और दूसरी को साइस की और एक बड़ी यानि लार्ज साइस की सेल या कोशिका जो है वो बंजनती है ठीक है अब इन दोनों कोशिकाओं में से जो बड़ी कोशिका होती है यानि कि जो लार्ज सेल होती है वो कैसी होती है वैक्यूलेटर होती है रिक्तिका में होती है या उसके अंदर बहुत वेक्योल वगरा नहीं होगी और इसी छोटी कोश्य का या small cell को हम लोग क्या बोल देते हैं बुरून जनित कोश्य का या embryogenic cell बोल देते हैं ठीक है अब ये जो embryogenic cell है यानि कि जो छोटी या small cell होती है इसके अंदर आगे की जो व्यवाजन है या division है वो दोट रहके होसकते हैं तो सबसे पहले क्या होसकता है इसके अंदर animate करो अनियमित विववाजन होगे का एक smooth बनता है जिसके अंदर जिसकी जो shape है या आपकरती है वो निशीत नहीं होती है या irregular होती है और उसको क्या बोल देते हैं? खैलेस बोल देते हैं, उसका मतलब कैलेस का निर्मान हो सकता है इस ब्रोण जनीट कोशिका से दूसरा क्या हो सकता है भी? नियमिट वए अधिक सू संगठित वी बाजनों के दोरा यानि regular and well organized अगर cell divisions होते हैं है ना तो इससे क्या निर्मान होता है भी काईक ब्रून या demand embryo का formation हो जाता है तो यह जो ब्रून जनीद कोशिका है उससे या तो callus तक बनेंगा और या फिर क्या बनेंगा काईक ब्रून या समेटिक embryo बनेंगा टेक है तो यहां पर देख सकते हैं आप यह है initial cell या प्रारंबिक कोशिका इसमें एक unequal या S-man विभाजन हुआ जिससे एक बड़ी कोशिका बनी उपर की तरफ जिसके अंदर बहुत सारी vancules आपको दिख रहे होंगी या रिक्तिकाइं दिख रहे होंगी और निचे वाले ही छोटी क कोशिका है जिसका protoplasm जीवर्वय जो है या कोशिका द्रवय जो है उट dobrit ये सगन है इसको कै बोल देते हैं कूल देते हैं हम लोग300 jaanit कोशिका या embriogenic of the hell is embryonic cell या 쏙 IS4 क्या बनता है काइक cellular stage जाती है जिसको क्या बोल देते हैं ग्लोबलर अवस्था विक्सित हो जाती है यानि कि जो गोला तंतर बनेगा आगे चलकर या रूट सिस्टम बनेगा और जो प्ररोष शिकागर ऐसे क्या बनता है अभी प्ररोष तंतर बनता है यानि कि शूट सिस्टम का निरमान होता है ठीक है ग्लोबलर अवस्था के बाद फिर और ज़्यदा डवलप्मेंट होगा और बाकी की जो इती जैजस से बुजरने के बार थीक है अब अगर अगर अपने जयगटिक वुञण की बात करें यानि कि जयगाट से अगर ब्रूण बन रहा है तो उसमें जो ब्रूण बनेगा वो पुरी तरह से प्रिपक्व हो जाएगा पुरी तरह से मैचोर हो जाएगा और जो मैचोर embryo होता है वो कुछ क्रेक्टर्स या कुछ लक्षन प्रदश्यत करता है तो यह कौन-कौन से लक्षन हो सकते हैं भी सबसे पहला मैचोर embryo morphology या प्रिपक्व भृूण आकारी की तो भृूण की जो शेप है या बाया आकारी की है या external morphology है वो प्रिपक्व हो जाती है या मैचोर हो जाती है ठीक है दूसरा Carbohydrates, Lipids and Proteins ये कौन से होते हैं भी संग्रहित प्रकार के होते हैं संग्रहित Carbohydrates, Lipids and Proteins जो हैं इनका जमाव होना शुरू हो जाता है यानि Storage, Carbohydrates, Lipids and Proteins होते हैं इनका Accumulation होना शुरू हो जाता है कहाँ पर Embryo के अंदर है न तीसरा क्या होता है भी Reduction in Water Content जल की मातरा में ढूरून के अंदर जल की मातरा में कमी आ जाती है जो जल है वो किसलिए चाहिए होता है भी अंकुर्ण के लिए चाहिए होता है या Germination के लिए चाहिए होता है ठिक है, लेकिन जब भुरून जाइगोट से बन रहा है तो वो किस में बन रहा होगा बीज के अंदर बन रहा होगा और जो बीज या सीड होता है ठीक है, वो dormant हो जाता है यानि वो प्रसुपता वस्था के अंदर चला जाता है तो वो dormant कब होगा dormant वो इसलिए जो mature embryo होता है या प्रिपक्क भुरून होता है उसके अंदर जल की मात्रा बहुत ही कम हो जाती है तो reduction in water content इसके लावा जो metabolism होता है या उपापच्चेन होता है जो उसमें gradual decline आता है क्रमिक कमी आती है यानि कि धीरे-धीरे metabolism कम होता जाता है ठीक है क्योंकि जो भुर अच्चे क्रियाएं है वो दीरी-धीरे दीमी हो जाती है slow हो जाती है ठीक है तो यह चार characters है जो की एक mature embryo प्रिपक्को भुरून के द्वारा परदर्शित की जाते है यह किसमें होता है जाइगोटिक भुरून जरण में होता है लेकिन जो काईक भुरून जरण होता है या बलकि वो कैसे रहता है यह प्रिपक्कव रहता है ठीक है इसका कारण क्या है environmental factors वातावरनिय कारकों के कारण क्या होता है जो काईक भुरून है यानि जो somatic embryo होता है वो अपने समाने विकासिया pattern से विचलित हो जाता है उसका जो normal developmental pattern होता है उससे वो deviate हो जाता है यानि कि किसी दूसरे पत पर या पात के उपर चला जाता है उसकी जो metabolic activities होती है तो इसके तीन futures हो सकते है या तीन भविश्य हम लोग कह सकते हैं हो सकते है तो या तो somatic embryo जो है वो क्या बनाता है कैलस उत्पन करता है जो काईक ब्रोन जो की अभी पूरी तरह से विक्सित नहीं हो आ है ये कैसा अभी एपरिपकव है या immature है तो इस immature काईक ब्रोन या somatic embryo से या तो कैलस उत्पन हो सकता है पहला इसका बविश्य यह है दूसरा बविश्य क्या हो सकता है अभी स्वित्यक ब्रोन जनन, secondary embryogenesis कर सकता है ठेक है यानि कि जो आपरिपकव ब्रोन है या immature embryo है वो फिर से दुबारा से ग्लोबलर स्टेज में जाएगा ग्लोबलर स्टेज से फिर other stages में होता हुआ फिर से ब्रोन जनन करेगा या embryogenesis करेगा इसको क्या बोलते है डिरेक्ट सेक germination हो सकता है या अंकुरन हो सकता है इसका एपरिपकव रूप से या immature germination हो सकता है इस ब्रोन का ठीक है और इससे क्या बन सकता है प्लांटलेट बन सकता है या पौदा बन सकता है तो ये तीन भविश्य या फेट हो सकते है किसके एपरिपकव काईक ब्रोन या immature somatic embryo ठीक है अब जो प्रतियक्ष बुरून जनन्व हैं, इसको यह हम लोग करने वाले हैं डिटेल के अंदर, यह दो टाइप का होता हुआ, एक तो होता है, डिरेक्ट TC, यह असको बोल देते हैं प्रतियक्ष बुरून जनन्व, तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि direct embryogenesis क्या होता है तो इसमें क्या होता है जो explant की cells होती है या कृतोत्त की जो कोशिकाई होती है वो callus का निर्मान नहीं करती है यानि callus नहीं बनेगा उससे callus नहीं मना कर क्या बना देंगी सीधे ही brun में परिवर्दित हो जाती है या direct embryogenesis बोल देते हैं लेकिन direct embryogenesis बहुत ही कम होता है जादा तर ये देखने को नहीं मिलता है बहुत ही कम देखने को मिलता है for example एक plant होता है इसको बोलते है और्चार्ड घास या और्चार्ड ग्रास भी बोल देते हैं इसका नाम होता है dactylis glomerata ठीक है तो इसका जब हम हम लोग पर्ण मद्योत्तक कोशिकाओं लेते हैं जो मीजोफिल सेल्स होती है हम लोग leaf के अंदर से मीजोफिल सेल्स या पर्ण मद्योत्तक कोशिकाओं को निकाल लेते हैं और उसका क्रत्रिम माद्यम के ओपर या artificial medium के ओपर उसका culture या समर्दन करते है ठीक है तो उससे सी या काईक ब्रोन बन जाएगा, तो इसमें कैलस का निर्मान नहीं हो रहा, तो यह किसका एक्जम्पल है, पर्तेक्ष ब्रोन जनन या डिरेक्ट एंब्रोजनेसिस का एक्जम्पल है, ठीक है, तो एक्स प्लांट या करतोत्तक से क्या बन जाएगा, काईक ब्रोन या सुमेटि से पहले क्या बनेगा और फिर चैलरस से आगे क्या बनेगा का इक बूर्णियाल्स थना ठीक है तो करतोचत की जो एक्सकारे perspectives है वह पहले क्य अगे प्wa-D विख्षित होती है और फिर कैलरस से किसी एक ब्रूण जनित को शिकास है कैलस के अंदर बहुत सारी सेल्स होंगी मल्टि सेल्लोर होता है तो उसकी किसी एक सेल से एक embryogenic सेल बोलेंगे उसको उस एक embryogenic सेल से क्या बनता है फिर आगे चलकर somatic embryo या somatic embryo या kike brun का प्रिवर्दन होता है ठीक है इसको हम लोग क्या बोलेंगे भी इंडिरेक्ट apothex brun जनन या एसा brun जनन या embryogenesis जो कैलस के माधिम से होता है या कैलस से होता हुआ होता है उसको क्या बोल जिते हैं apothex brun जनन या indirect embryogenesis बोल जिते हैं और ज़्यादा तर brun या somatic embryo बनेगा ठीक है उसके बाद है विदी या procedure हम लोग somatic embryogenesis करवाना चाते हैं तो हम लोग कैसे करवा सकते हैं lab के अंदर plant issue culture के द्वारा तो इसमें हम लोग एक plant लेते हैं भी typically या आदर्ष रूप से जो पौदा करने के लिए हम लोग जो आदर्ष पादप समगरी है जो typical plant material है उसके रूप में हम लोग गाजर या carrot का उप्योग करते हैं ठीक है तो सबसे पहले हमारा काम किया है भी x plant को select करना तो हम लोग carrot जो है या गाजर जो है उसके अंदर करतोत्तक के रूप में या x plant के रूप में उसके कुछ भागों का या कुछ parts का उप्योग कर सकते हैं तो सबसे पहला क्या है नर्जमित रूप से विक्सित यानि कि sterilized conditions के अंदर नर्जमित परिस्थितियों के अंदर develop किया गया साथ दिन पुराने अंकुरों यानि कि जब germination हो जाता है या अंकुरन हो जाता है जब हम पीज को उगाते हैं या जो गाजर है उसके बीज को हम लोग उगाते हैं उगाने के बाद साथ दिन तक हमें wait करना है 7 days तक हमें क्या करना है वेट करना है या इंतिजार करना है तो साथ दिन पुराने अंकुरों से ही है ना साथ दिन में क्या होगा प्लांटलेट्स बन जाएंगे है ना उसके छोटे पौदे बन जाएंगे उन पौदों को क्या बोलेंगे अंकुर या प्लांटलेट्स बोल देते हैं तो इन अंकुरो या पैडिसेल कहलाता है पर्णवरंत बोल देते हैं इसको या लीफ स्टॉक बोल देते हैं तो यह जो लीफ स्टॉक होता है इसका एक छोटा सा टुकड़ा हमें लेना है उसका साइज कितना होना चाहिए पॉइंट वन से लेके एक सेंटिमेटर तक या फिर हम लोग क्या कर स सकती है एक्स ब्लांट के सेलेक्शन दूसरी कंडिशन क्या हो सकते है भी हम लोग मूसला मूल लेना है हम लोग कैरेट खाते हो आप लोग उसकी सबजी भी बनाते हैं हम लोग तो हमें क्या करना है मूसला मूल लेनी है उसकी टैप रूट लेनी है और उस टैप रूट को हम में surface sterilize कर लेना है, या उसका सथही निर्जमेकर्ण कर लेना है, ठिक है, और उसके बाद फिर हमें 0.5 cm2, है ना, एक गनाकार टुकड़ा जो है, cambium उत्तक का यानि cambium tissue का हमें एक टुकड़ा जो है वो लेना है और उसको हम लोग explant की तरह है या कर्दोतक के रूट में उसका उप्योग कर सकते हैं ठीक है तो इस diagram के अंदर आप देख सकते हो carrot या गाजर जो है इसकी मूसला मूल या tap root दे रखी है इस tap roots में से हम लोग कौन-कौन से explant या गर्दोतक ले सकते हैं तो सबसे पहला पर्णवरंथ का टुकड़ा यानि कि इसकी जो leaf होती है उसके stock का टुकड़ा है या piece है जैसे leaf कहां से develop होगी यह देख़आ इस तरह से यहां से develop हो रही है तो पर्णवरंथ का टुकड़ा ले सकते हैं size कितना होना चाहिए 0.5-1 cm length इसकी होनी चाहिए या फिर mole का टुकड़ा ले सकते है 1 cm इसकी root का हम लोग 20 ले सकते हैं या फिर हम लोग क्या गर सकते हैं भी cambium tissue इसमें से हम लोग cambium tissue निकालेंगे उसका size कितना होगा 0.5 cm3 ठीक है तो इन तीनों में से कोई भी हम लोग explant या करतोतक के रूप में ले सकते हैं अगर हम somatic embryo या kike brun को prerid करना चाते हैं या induce करना चाते हैं चले तो अब हमें इस procedure को आगे बढ़ाना है हमें क्या करना है भी sterilized techniques का यूज करना है नर्जमित तकनीकों का उपयोग करना है और जो करतोतक या explant हमने select किये हैं उसको एकल रूप से यानि कि हमें सिरफ एक explant लेना है और उसको एकल रूप से एक अर्ध ठोस MS माध्यम पर स्थापित करते हैं semi solid जो MS माध्यम होता है medium होता है उसके उपर इसको establish कर देते हैं स्थापित कर देते हैं इस माध्यम के अंदर क्या होना चाहिए भी दो जीजे होने चाहिए एक तो 240 और 2% सुक्रोस 240 कितना होना चाहिए 0.1 mg पर लिटर होना चाहिए और जो सुक्रोस है वो कितनी होने चाहिए ये 2% होने चाहिए अब ये जो culture होता है इसको हम लोग अंधेरे में रखते हैं darkness के अंदर इसको मुश्मायन करते हैं या इसका incubation करते हैं ठीक है तो इस माध्यम में जो explant होता है वो क्या कर देता है भी callus उत्तक का उत्पादन करता है यानि कि callus tissue जो है वो बहुत सारा हमें obtain हो जाएगा इसको हम लोग diagram से देख लेते हैं भी एक petri dish है हमारे पास इस petri dish में हमने अगार मातेम डाला हुआ है वही MS मातेम इसको अगार मातेम भी बोल देते हैं क्योंकि उसके अंदर अगार जो है वो chemical यूज किया जाता है अब ये जो medium है इसके अंदर मैंने दो चीज़ें आपको बताई है एक तो 2,4-D डालना है इसकी मातरा कितनी होने चाहिए 0.1 mg पर लिटर और दूसरा सुपरोज लेनी है कितनी 2% तो ये दो चीज़ें इसके अंदर जुरूर होने चाहिए बाकी nutrients भी होते हैं लेकिन ये दो हमें add करने है extra या अतरिक दोप से तो उसके बाद हमें क्या करना है भी इस मात्धम के उपर हमें explant या करतो तक जो है उसको establish कर देना है या स्थापित कर देना है और फिर अंधेरे में यानि darkness के अंदर इसका incubation या उश्मायन करना है तो चार सब्ता के पश्चात after the four weeks आप लोग देखोगे कि ये जो medium होगा या मात्यम होगा इसके उपर एक irregular या animate को श्चिकाओं का smooth बन जाएगा और इसको क्या बोलेंगे callous बोलेंगे ठीक है अब हमें क्या करना है भी जब चार सब्ताओं के पश्चात जो callous हमें प्राप्त होता है उसको हमें छोटे छोटे pieces के अंदर काटना है और हमें एक piece लेना है callous होता का उसका वजन कितना होना चाहिए भी वेट कितना होना चाहिए 0.2 gram 0.2 gram हमने callous tissue ले लिया अब हमें क्या करना है इसको द्रव माध्यम में स्थानांतरित करना है तो द्रव माध्यम किस के अंदर होगा भी ये अगार रहित होना चाहिए द्रव माध्यम तभी बन सकता है जब हम उसके अंदर अगार नहीं डालेंगे क्योंकि अगार का काम क्या होता है माध्यम को ठोस बनाना तो द्रव माध्यम किस में ले सकते हैं फ्लास के अंदर ले सकते हैं फ्लास का साइज कितना है 500 ml है ठीक है उसके अंदर हमें कितना द्रव माध्यम लेना है 20 से 25 ml द्रव माध्यम लेना है और इस द्रव माध्यम के अंदर हम लोग क्या डाल देते हैं 0.2 gram Callous Tissue का जो तुकडा है वो डाल देते हैं ठीक हैं और इससे क्या शुरू हो जाता है भी उशी का निलंबन समवर्दन यानि Cell Suspension Culture जो है वो स्टार्ट हो जाए अब हमें इसका उश्मायन करना है या Incubation करना है तो Incubation जो है निलंबन समवर्दन या Suspension Culture का वो किस पर किया जाता है Guiratory Shaker पर किया जाता है तो अब इन फ्लास्कों को Guiratory Shaker पर रखकर हम लोग उसको हिलाते हैं है ना Automatic उसमें सिस्टम होता है तो Speed कितनी रखनी है भी 125 से 160 RPM Speed हमें रखनी है उसको गुमाते हैं और तापमान कितना रखना है 25 degree centigrade तापमान होना चाहिए ठीक है और जो Light की Presence या Absence है उसका यहाँ पर कोई भी Effect नहीं पड़ता है तो प्रकाश की उपस्तिति या नुपस्तिति जो है वो नाजुक नहीं होती है यानि की Light की Presence या Absence यहाँ पर critical नहीं होती है तो Light दें तो भी कोई Problem नहीं है अगर ना दें तो भी कोई Problem नहीं आती है तो इस Diagram के अंदर आप देख सकते हो एक Flask है और इस Flask के अंदर हमने Liquid Medium लिया है द्रह माते हम लिया है कितना 20 से 25 एम इसमें अगार आपको नहीं मिलाना है तो यह कैसा होना चाहिए अगार रही तो होना चाहिए यह Flask का Size कितना है अभी 500 ml Flask है और इसमें 0.2 ग्राम कैलस जो टिशू है इसको हम लोग डाल देते हैं और फिर Cotton Plug से इसको बंद कर दिया जाता है और फिर इसको अब इसको कहां रखना है गारेटरी Shaker के उपर रखना है तो यह इस तरह का स्पीड है वह आपको कितनी रखनी है 125 से 160 rpm यानि राउंड पर मिनट आपको रखनी है और तापमान कितना देना है भी 25 degrees centigrade तापमान पर इसका हुश्मायन या इंक्यूबेशन करना है अब प्रतेक चार सब्ता में इसका मतलब हर एक चार सब्ता के पशात या आपको क्या करना है अभी कोशी का निलंबन से आपको कितना लेना है पाच ml निकालना है और उसको आपको 65 ml ताजा द्रव मादे में उपसंवर्दित करना है यानि सब कल्चरिंग करने हैं आपको एक दूसरे फ्लास्क लेना है इस डियाग्राम के अंदर आप देख सकते हो इस फ्लास्क के अंदर चार सप्ता के पशाथ यानि इस फ्लास्क में से आपको 5 ml कोशिका निलंबन या सेल सस्पेंशन निकालना है और फिर एक दूसरे फ्लास्क के अंदर जिसमें आपने 65 ml फ्रेश लिक्विड मेडियम या ताजा द्रव माद्धम ले रखा है इसमें आप लोग ये 5 ml सेल सस्पेंशन डाल देते हो और फिर इसका क्या करते हो उपसमवर्दन करते हो यानि कि सब कल्चरिंग करते हो इसका मतलब इसका भी हमें क्या करना पड़ेगा उश्माइन करना पड़ेगा या इनक्यूबेशन करना पड़ेगा अब हम लोग यह चाते हैं कि जो भ्रून हमें प्राप्त हो इससे जो हम लोग embryo develop करेंगे या भ्रून जो विक्सित करेंगे वो एक समान हो सारे के सारे जो भ्रून है वो एक समान हो उनका जो size है या आकार है वो एक जस्सा हो तो एक समान ब्रून समझ्टी यानि कि equal embryo population निर्मान को प्रेडित करने के लिए या formation को induce करने के लिए हम लोग क्या करते हैं भी यह जो कोशे का निलंबन हम लोग बनाते हैं या cell suspension हम लोग develop करते हैं इसको हम लोग छलनियों से चान लेते हैं सीवज होती हैं हमारे पास ये किसकी बनी होती हैं भी stainless steel की बनी होती है ठीक है mash चलनियां बोलते हैं उनको या mash सीवज बोल देते हैं उनकी एक शरंखला से शरंखला का मतलब यह होता है कि एक से ज़्यादा चलनी होती है जो की एक क्रम के अंदर लगे हुई होती है तीन या चार सीव वो एक क्रम के अंदर लगे होई होगी इसको अपने डायगराम से देखेंगे तो इस कोशिका निलंबन को सेल सस्पेंशन को इसमें से गुजरा जाता है यआ पास किया जाता है अगर कैरट के लिए या गाजर के लिए हम लोग बात करें तो छलनियों का जो आकार है चिद्राकार या पोर साइस है या कतना होना चाहिए 74 मा tweakro mje सिंगल सैल्स को अलग कर देता है वह अनेक छोटे कोशी की अगुच्छों, याने की small cellular clusters जो है, वो निलंबन के अंदर उत्पन कर देता है, या develop कर देता है, इस diagram में आप देख सकते हो भी, flask है हमारे पास, जिसमें हमने क्या लिया है, cell suspension या कोशी का निलंबन लिया है, अब हमें इसको तीन छल्नियों से, य एक, दो और तीन, टोटल तीन छल्निया है, इन तीनों छल्नियों की एक श्रंखला में से, हम लोग इस कोशी का निलंबन या cell suspension को चानते हैं, तो इस last वाली जो चल्नी या सीव होती है, इसको पास करने वाला जो कोशी का निलंबन होता है, या cell suspension होता है, इसमें एकल कोशी कोशी का हैं, या single cells होती है, इसकी carrot की, ठीक है, और साथ में कुछ कोशी की है smooth या cellular clusters होते हैं, तो यहाँ पर हमें छनित या filtered cell suspension या कोशी का निलंबन प्राप्त होता है, इस speaker के अंदर हम लोग इसको collect कर लेते हैं, अब हमें काइक ब्रून जनन करवाना है, या न, cell suspension तो हम ने बना लिया, अब उससे हमें काइक ब्रून जनन करवाना है, यानि somatic embryogenesis करवाना है, तो काइक ब्रून को बनाने के लिए, या somatic embryogenesis को प्रेरित करने के लिए, या induce करने के लिए, हम लोग क्या करते हैं भी, जो चनित कोशी का निलंबन होता है, यानि जो filtered cell suspension होता है, य उसका एक भाग लेते हैं, ठीक है, और उस एक भाग को हम लोग स्थनांत्रित करते हैं, ठीक है, द्रव माध्यम में या फिर फोस माध्यम के लिए जा सकता है, लेकिन condition क्या है, कि ये जो द्रव या अर्द फोस माध्यम हम लोग ले रहे हैं, ये 240 रहित होना चाहिए, इसक कभी भी नहीं बनेगा, तो इसमें हमें 240 नहीं डालना है, तो 240 रहित द्रव माध्यम ले सकते हैं, या फिर 240 रहित अर्द फोस माध्यम ले सकते हैं, इनके उपर इस कोशिका निलंबन के एक भाग को, या cell suspension के एक पार्ट को हम लोग स्थापित कर देते हैं, या transfer कर देते ह अब हम क्या करते हैं भी, मीडियम के अंदर, अबसिसिक असिड डालते हैं, ठेक है, और अबसिसिक असिड कितना डालना है, 0.1 से लेके 1 माइक्रो, माइक्रो मिलिलेटर तक, ठेक है, या अबसिसिक असिड जो है, यह दो काम करता है, तो कौन-कौन से काम करता है, सबसे पह तो इसका मतलब जो एबीए है वही उत्तरदाई होता है या रिस्मांसिबल होता है किसके लिए काइक भून या सुमेटिक एम्प्रियो के फॉर्मेशन के लिए दूसरा यह एबीए क्या करता अभी एस अमयक अंकुरन विशेश रूप से मूल निर्मान को रोकता है एस अमयक और germination. जो ब०ून का अप्रिपक्व अंकुररन है. है ना, बुरून के अंकुररन से क्या बनेगा? root system बनेगा, दिचे की तरफ, उपर की तरफ, shoot system बन सकता है. तो ये जो A-B-E है, वो क्या करेगा? इस अंकुररन को रोक देगा, है ना, जा कि हम लोग जो somatic embryo develop करना चाते ह या विक्सित करना चाते हैं, वो विक्सित हो सकें, ठीक है, तो ये भी विशेश रूप से क्या करता है भी, जो root formation है, यानि कि मौल का जो निर्बान है, उसको रोकने का काम करता है, ठीक है, तो अब इस पूरे के पूरे setup को उमलो क्या करते हैं, भी अंधेरे के अंदर, ये ज एक सकते हो, एक flask के अंदर हमने liquid medium, द्रव माध्यम या फिर ठोस माध्यम जो है, वो लिया हुआ है, इस ठोस माध्यम के अंदर 24D आपको नहीं डालना है, 24D रहीत होना चाहिए, अगर हमने इसमें 24D डाल दिया, तो हमारा जो somatic embryo है, या kaiq brune है, वो नहीं बनेगा, ठी ठीक है, इसके अलावा इसमें क्या डालना भी आपको ABA डालना है, कितना डालना है, 0.1 से लेके 1 micromililiter डालना है, ठीक है, और इसके अलावा इसमें आपको छनित कोशिका निलंबन जो आपने filtered cell suspension लिया है, उसको इसके अंदर add कर देना है, ठीक है, तीन से चार सप्ताओं के पहश्चात क्या होगा भी, after the three to four weeks, जो परतेक संवर्धन होगा, या हर एक कल्चर होगा, उसके अंदर अनेक काईक भोन जो है, या बहुत सारे somatic embryos जो है, वो बन जाते हैं, ठीक है, जो की अलग-अलग विकासिये अवस्था के अंदर, या कोई torpedo stage में होगा, कोई globular stage में होगा, है न, कोई cutylidinary stage में होगा, तो अलग-अलग stages होगी, इन embryos की, या इन ब्रोह की, तो आप लोग इसके अंदर देख सकते हो, diagram के अंदर, तो इस flask के अंदर, तीन से चार सप्ता के पहशात, after the three to four weeks, जो काईक भून है, या somatic embryos जो है वो develop हो जाते हैं, और इस flask के अंदर, देख सकते हो आप, अब आपको क्या करना है भी, ये जो somatic embryos या काईक भून बने हैं, इन से हमें plantlets बनाने हैं, या नए पौदे बनाने हैं, तो plantlets निर्मान के लिए, या पातपक निर्मान के लिए हम लोग क्या करते हैं, काईक ने इसको medium के उपर establish कर दिया है, after some weeks, कुछ सब्ता के पर आप लोग दिखोगे, की plantlets जो है, पौदे जो है, वो develop हो जाते हैं, अब इन पौधों के आगे के परिवर्धन के लिए, अगर हम आगे इसको develop करना चाते हैं, तो हम लोग क्या करते हैं, इन plantlets को या पातपकों को छोटे गमलों के अंदर, या small pots के अंदर, है न, या vermiculites के अंदर, स्थानांतरित कर देते हैं, या पात्स के अंदर हम लोग वर्मी कंपोस्ट डाल कर, और soil के साथ उसको establish कर देते हैं, ठीक है, तो इस तरह ऐसे pot के अंदर हम लोग plant को यहां पे establish कर देते हैं, ठीक है, त उसके बाद, last इसमें आता है, इसका importance या महतव, तो हम लोग embryogenesis के द्वारा, या brune general के द्वारा, अपस्थानिक ब्रोन जो होते हैं, या जो adventitious embryos होते हैं, somatic embryo या kike brune को हम लोग अपस्थानिक ब्रोन या adventitious embryo भी कह सकते हैं, तो अपस्थानिक ब्रोनों का हम लोग production या उतुपादन जो हो कर सकते हैं, तो सबसे पहला importance इसका ये है, दूसरा जो अपस्थानिक brune होते हैं, जो somatic embryos होंगे, वो कैसे होते हैं, द्वी द्वी रोग या bipolar होते हैं, ठीक है, तो सीधे ही क्या करते हैं, ये directly संपूरन plantlet का formation या सीधे ही संपूरन पौदे का नि पौल निर्माण मात्यम में, अलग से इसको स्थनातरित करने की आवशक्ता नहीं पड़ती है, ठीक है, तो ये भी किसका importance है, या महतव है, इसके लावा जो काईक brune होते हैं, या somatic embryos होते हैं, उनके अंदर संग्रहित भोजन नहीं होता है, stored जो food material है वो नहीं होता है, ठ तो इनका अगर अपने capsule करने करने, यानि इनको artificially या कृत्रिम रूप से इनके चारों और जैल की एक layer चड़ा दें, capsule बना लें इसको, तो हम लोग क्या बना सकते हैं भी, कृत्रिम संसलिष्ट बीजों का निर्मान कर सकते हैं, यानि कि artificial जो synthetic seeds हैं, उनका भी formation जो है, वो क बात है कि काईक भ्रून जो हैं, या जो somatic embryos हैं, वो एकल कोशिकाओं से विक्सित होते हैं, यानि कि single cell से develop होते हैं, इसलिए हम लोग इसका जो उपयोग है, वो उत्परिवर्तन अध्यन, यानि कि mutation study के अंदर इसका उपयोग कर सकते हैं, तो इसका बहुत ज़्यादा importance है इसके लाबा हम लोग अगर रोगमुक्त पौदे, यानि कि disease free plants को develop करना जाते हैं, तो भी हम लोग embryogenesis या brown general करवा सकते हैं, तो ये था अभी अपना आज का lecture Hello students, अगर आप B.C. Agriculture के सभी subjects के Hindi English में notes लिखित में चाते हैं, तो इसके लिए आपको एक website पर जाना होगा, इसके लिए आपको Google में सर्च करना होगा, Plant Braiding 2010, जिसमें कोई भी space आपको नहीं रखना है, तो हम लोग सर्च करते हैं Plant Breeding 2010, और उसके बद आपको Enter दमाना है, जैसे ही आप Enter पर क्लिक करते हो, तो आपको सबसे उपर की तरफ एक लिंक दिखाई देगा, Science and Agriculture Botany के नाम से, ठीक है, ये website फॉन सी है, Plant Breeding 2010.blogspot.com, तो इस लिंक को आपको open करना है, तो हम लोग इस पर क्लिक करेंगे, जैसे ही आप Link के उपर क्लिक करोगे, तो आपको एक Science and Agriculture Botany के नाम से, website open हुई दिखाई देगी, इसमें आपको Left Corner पर Side Bar पर क्लिक करना है, और जैसे ही Side Bar पर क्लिक करोगे, तो आपको यहाँ पर अलग-अलग Subjects के जो Links हैं, वो मिल जाएंगे, और इसके साथ साथ जो Old Papers क Links हैं, वो भी आपको यहाँ पर आसानी से मिल जाएंगे, जनके उपर क्लिक करके आप Notes तक पहुंच सकते हो, जो Subjects यहाँ पर Mentioned नहीं हैं, वो आने वाले टाइम में यहाँ पर Add कर दिये जाएंगे,